तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है फिर से एक और नया वीडियो में। सो फ्रेंड, अगर आप टाटा प्ले के एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर या टाटा प्ले यूज़ करते हो, ऐसे में टाटा प्ले में अगर आप बंगाली हिंदी धमाल पैक का सेमी एनुअल रिचार्ज के बारे में जानना चाहते हो या फिर एनुअल रिचार्ज के बारे में जानना चाहते हो, तो इस वीडियो में अगले कुछ मिनट में हम जानेंगे टाटा प्ले का अगर बंगाली हिंदी धमाल पैक को लेते हो आप, तो इस पैक के लिए आपको सेमी एनुअली कितना रिचार्ज करना पड़ेगा, यानी कि 6 मंथ के लिए आपको इसमें कितना रिचार्ज करना पड़ेगा, इसमें आपको क्या बेनिफिट्स मिलेगा। और अगर एनुअली रिचार्ज करते हो, एक साल के लिए आप रिचार्ज करते हो, देन इसके लिए आपको कितना रिचार्ज करना पड़ेगा और इसमें आपको क्या बेनिफिट्स मिलेगा। तो आइए तो जानते हैं इस वीडियो में ये सारा डिटेल्स। वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूले, क्योंकि मेरे इस चैनल पर ऑलवेज आपको TV and DTH related videos का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको चाहिए टाटा प्ले मोबाइल एप्लीकेशन, ठीक है। तो मैं यहाँ से टाटा प्ले मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। आप चाहो तो टाटा प्ले मोबाइल एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से बड़ी आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो, करके आप इसे अपना सब्सक्राइबर आईडी या फिर आरएमएन नंबर डाल के रजिस्टर कर सकते हो। तो मैंने यहाँ से ऑलरेडी प्रोसेस कंप्लीट कर रखा है, तो मैंने कर दिया ओपन। और यहाँ से सबसे पहले आपको जाना है मैनेज पैक पर, ठीक है। ये जो मैनेज पैक वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। आपको कोई भी बेसिक प्लान के बारे में जानकारी चाहिए तो यहाँ से देखिए, जब भी आप इसे क्लिक करोगे तो आपका अकाउंट में बैलेंस कितना बचा हुआ है शो हो जाएगा, आपका ड्यू डेट कब का शो हो जाएगा और आपका यहाँ पे कितने का पैक चल रहा है ये भी शो हो जाएगा। तो मेरा यहाँ पे देखिए 153 का प्लान चल रहा है, ठीक है। तो 153 का जो प्लान चल रहा है तो ये हो गया एनसीएफ प्लान। तो मिनिमम जो नेटवर्क कैपेसिटी फ़ी का रिचार्ज है वो चल रहा है मेरा, बाकी का कोई एक्स्ट्रा पैक इस पर नहीं है। तो अब हमें पैक चेक करने के लिए एड चैनल्स एंड मोर वाला जो ऑप्शन मिला है इस पर कर देना है क्लिक। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से थोड़ा नीचे और जाएंगे क्योंकि हमें बेसिक प्लान को ढूंढना है यहाँ से। तो एक्सप्लोर ऑल पैक पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ से एक्सप्लोर ऑल पैक पे क्लिक करने के बाद यहाँ से हमें यहाँ से हमें करना क्या है, यहाँ से देखिए टाटा प्ले पैक्स पे जाना है। टाटा प्ले पैक्स को क्लिक करना है और यहाँ से अपना उस प्लान को ढूंढना है, ठीक है। तो बंगाली हिंदी धमाल प्लान को 6 मंथ के लिए कितना रिचार्ज करना पड़ेगा ये जानना है, तो हमें सबसे पहले उस प्लान को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ से हम चलिए बंगाली हिंदी धमाल प्लान को सबसे पहले सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। बांग्ला हिंदी धमाल, ये देखिए बांग्ला हिंदी धमाल है जिसको सिलेक्ट करना है यहाँ से। और यहाँ पे देखिए two twenty seven point seventy per month दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे 91 स्टैंडर्ड डेफिनेशन चैनल्स दिखा रहा है। तो अब हमें करना क्या है, सबसे पहले कंफर्म कर देना है यहाँ से, ठीक है। कंफर्म एक बार कर देंगे। कंफर्म कर देने के बाद यहाँ से आपका बेसिक पैक कितना का बन गया, 339 का बन गया। तो 339 का पर मंथ का हिसाब से ये प्लान आपको 339 खर्चा करना है देखने के लिए। तो अब यहाँ से इसे एक बार कंफर्म कर दो आप। कंफर्म करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ से 339, ठीक है, 339 पर मंथ आपका बन गया सब्सक्रिप्शन। तो आपका 339 पर मंथ सब्सक्रिप्शन बन चुका है, ठीक है। तो अभी क्या करना है आपको, गो टू होम यहाँ से, तो थ्री थर्टी नाइन। अब सपोज मान लो कि हमें three thirty nine per month का हिसाब से अगर 6 मंथ के लिए हम अगर रिचार्ज करना चाहिए इस प्लान को, तो यहाँ से अगर थ्री थर्टी नाइन को हम three three nine into six, तो हमें पे करना पड़ेगा टू ज़ीरो थ्री फोर, यानी कि दो हज़ार थर्ट-, दो हज़ार चौंतीस रुपया, two thousand thirty four rupees खर्चा करना पड़ेगा, जिस पे आप हमें six month fifteen days, fifteen days extra bonus मिलेगा। हम अगर 6 मंथ के लिए इस प्लान को लेते हैं, हमें टू थाउजेंड थर्टी फोर खर्चा करके अगर इस प्लान को 6 मंथ के लिए हम रजिस्ट्रेशन कराते हैं, देन हमें 15 डेज़ का एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा, यानी कि 15 डेज़ हमें एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक है। और अगर इसी प्लान को अगर सपोज मान लो कि हमने 12 मंथ के लिए लिया है, देन आपको खर्चा करना पड़ेगा कितना, फोर थाउजेंड सिक्सटी एट रुपीज़ खर्चा करना है। Four thousand sixty eight rupees हम अगर खर्चा करेंगे देन हमें 30 डेज़ का एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा, हमें 30 डेज़ का एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगा। तो ये कुछ बेनिफिट्स था जो कि सेमी एनुअल और एनुअल इस प्लान के बारे में हमने जाना। अगर सेमी एनुअली अगर रिचार्ज करो तो इसके लिए आपको करना क्या है, टू थाउजेंड थर्टी फोर रुपीज़ खर्चा करें, जिसके लिए आपको 15 डेज़ का बोनस मिलेगा। और एनुअली अगर रिचार्ज करना चाहो then four thousand sixty eight rupees से रिचार्ज करना है, जिसके बदले में आपको 30 डेज़ का एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगा। तो ये था कुछ बेनिफिट्स प्लान का, जो कि 6 मंथ एंड 12 मंथ का बेनिफिट। उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर से एक और नए वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।